नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Ashok Aggarwal और आप सभी का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज एक नेटवर्क इंडस्ट्री के अंदर एक ज्वलनशील क्वेश्चन आता है, सवाल आता है कि नेटवर्क इंडस्ट्री में लोग ग्रो क्यों नहीं कर पा रहे हैं। जहां तक मैंने देखा है कि अधिकतर लोगों को यही नहीं पता कि cost of business क्या है। जो आप काम कर रहे हो उस नेटवर्क इंडस्ट्री में इनकम लेने के लिए मिनिमम क्राइटेरिया क्या है। ना ही कोई अपलाइन उसको बताता है, ना ही कोई सिस्टम बता पाता है। जब तक उसे पता चलता कहीं बहुत देर हो चुकी होती है। आज मैं अपने जिस टॉपिक के ऊपर आपसे बात करने आया हूं उस टॉपिक का नाम ही है cost of business. जी हाँ दोस्तों, cost of business. आज नेटवर्क इंडस्ट्री के अंदर बहुत ज़्यादा तो नहीं, कम से कम तेईस हज़ार कंपनियां नेटवर्क इंडस्ट्री में रजिस्टर्ड है जो अलग-अलग तरीके से इंडस्ट्रीज में काम कर रही है, लेकिन सब में कुछ ना कुछ cost of business होता है। सबसे पहले हमें जानने की जरूरत है कि cost of business होता क्या है। मैं एग्जांपल के तौर पे आपको समझाऊंगा दोस्तों। मान के चलिए एक व्यक्ति नौकरी कर रहा है तो नौकरी के अंदर में एक बेस लाइन होती है, बेसिक सैलरी बोला जाता है। मानते हैं कि एक व्यक्ति क्रेडिट कार्ड के अंदर जॉब कर रहा है तो क्रेडिट कार्ड में जो फील्ड बॉय होगा उसको दस हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार, एक्स वाई जेड जो भी अमाउंट मिल रहा है, तो उसके पास एक क्राइटेरिया होता होगा भाई आपको पंद्रह से बीस क्रेडिट कार्ड एक महीने में बनवाने होंगे। जी हाँ दोस्तों, एक महीने में बनवाने होंगे। जब उससे ऊपर कैटेगरी जब पहुंचती है तो उस व्यक्ति को बोला जाता है टीम लीडर। टीम लीडर के नीचे कम से दस से पंद्रह लोग काम कर रहे होते हैं, लेकिन उस टीम लीडर का टारगेट कुछ अलग होता है, यानी उसके लिए कम से कम उसे तीन सौ से चार सौ पर मंथ के क्रेडिट कार्ड बनवाने होते हैं पूरी टीम को लेकर, तब उसको उसका इनकम मिलता है। यानी कि जो फील्ड बॉय थे उससे शायद पाँच से दस हजार रुपये एक्स्ट्रा मिलते होंगे। तो ये हो गया cost of business. इसी तरीके से मार्केट में जो इंडस्ट्रीज है, अलग-अलग कंपनी है, वहां पर cost of business क्या है। आज मार्केट में बहुत सारी पॉपुलर इंटरनेशनल कंपनियां हैं, वहां आप देखते होंगे कहीं चार हज़ार पॉइंट करने, कहीं पाँच हज़ार पॉइंट करने, कहीं कुछ करना, कहीं कुछ करना है। ये cost of business lower level पे कोई व्यक्ति है तो उसको कहा जाता है कि आपके लिए सिंपल सा प्रोडक्ट को यूज कीजिए और शेयर कीजिए, वो आपका cost of business है। लेकिन जैसे वो एक पायदान ऊपर पहुंचता है तब उसको समझ में आता है उसको करना क्या है। ये उसके लिए बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। नेटवर्क इंडस्ट्री को बोला जाता है कि आप पार्ट टाइम कीजिए। दोस्तों, आप जिस भी इंडस्ट्री में हो, अपने दिल पर हाथ रख के बोलिएगा क्या वास्तव में आप पार्ट टाइम कर पा रहे हो। स्टार्ट किया था पार्ट टाइम में लेकर, लेकिन धीरे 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 वो फुल टाइम में बीतता चला गया। आज cost of business यही तो हो रहा है। जब एक पायदान और आगे आप पहुंच जाते हो तो वहां पर आपको बहुत कुछ सोचना पड़ता है।
मुझे अपने लिए भी करना है, मुझे नए लोगों को भी ढूंढना है, नए लोगों से भी बिजनेस को निकलवाना है। जब नए लोगों से बिजनेस के लिए आप जाते हो तो पुराने लोग छूट जाते हैं और पुराने को पकड़ते तो नए हाथ में नहीं आते हैं। जो आपका मिनिमम क्राइटेरिया है उसको आप फुलफिल नहीं कर पाते हो। तो ये हो गया cost of business. दोस्तों, इस cost of business के अंदर बहुत सारे ऐसे क्राइटेरिया आ जाते हैं। जैसे जैसे आप और हायर लेवल पे चले जाते हो, एक कंपनी के एक अच्छे प्लेटफॉर्म पे पहुंच जाते हो, वहां फिर एक नया cost of business आ जाता है। यानी कि एक और लंबी छलांग लगानी पड़ेगी। अपना तो करना ही है, टीम से अलग करवाना है और दूसरे लोगों से भी करवाना है। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। कुछ इंडस्ट्रीज में ये भी है, मान के चलिए आप ए नंबर पे हो, आपके नीचे वाला एक व्यक्ति वो भी ए पर है, उसके नीचे वाला व्यक्ति वो भी ए पे है, उसके नीचे वाला व्यक्ति वो भी ए पे है। मान के चलिए आपसे लेकर आपके नीचे एक ही लाइन में चार आदमी सेम लेवल पर हैं। मेहनत आप कर रहे हो, चाय समोसा आप खिला रहे हो, घूमना आप रहे हो उसके साथ, प्लानिंग आप दे रहे हो उसके साथ, और लेकिन पैसा किसको जा रहा है? अपलाइन को। किसने मेहनत करी उनके साथ? cost of business कौन देखेगा? सोच के देखिए, आप तप्त दोपहरी में, बारिश में, सर्दी में, किसी तरह के मौसम के अंदर आपको सिर्फ एक ही चीज नजर आ रहा है, मुझे काम करना है, लेकिन क्या एक्चुअल में हो पा रहा है? सेम लेवल पे आपको एक रुपए की इनकम नहीं आ पा रही है, ये भी एक तरह का cost of business है। कुछ कंपनीज में ये देखने को मिला, सेम लेवल पे इनकम नहीं आती है, साइड लेग मेंटेन करने के लिए साठ साठ हजार, सत्तर सत्तर हजार, अस्सी हजार हजार का बिजनेस करना पड़ रहा है। आज नेटवर्क इंडस्ट्री के अंदर, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी के अंदर लोग सेल्समैन बन के रह गए हैं। आज कोई एक लाख रुपए कमा रहा है, दो लाख रुपए कमा रहा है, दस लाख रुपए कमा रहा है, वो भी फेसबुक पे अपडेट कर रहा है, मुझे पांच नए लोगों की जरूरत है। वो रिटायर कब हुआ? आप नेटवर्क इंडस्ट्री किस लिए कर रहे हो दोस्त? रिटायरमेंट के लिए। लेकिन दिल पर हाथ रख के बोले, क्या वास्तव में आप रिटायर हो गए? मैं एक ही चीज कहना चाहूंगा, नेटवर्क इंडस्ट्री कभी भी अपने लिए मत कीजिए, अपने फैमिली के सपनों के लिए कीजिए, क्योंकि नेटवर्क इंडस्ट्री के अंदर आज कुछ हो ना हो, लेकिन आज आपने बेस बना दिया, आपकी पीढ़ियों तक पैसा जाना चाहिए। आज इतनी सारी ट्रेनिंग लेने के बाद आप एक प्रोडक्ट को मार्केट में सेल करने लायक हो जाते हो, लेकिन सोच के देखिएगा, जिस दिन आप इस दुनिया में नहीं हैं, क्या आपकी वाइफ कर पाएगी? नहीं, क्योंकि उन्होंने तो ट्रेनिंग नहीं ली। क्या वो पैसा वहां ट्रांसफर हो पाएगा? ऑफकोर्स बिजनेस तो आएगा, लेकिन पैसा आपके पास नहीं और ना ही आपकी वाइफ के पास, किसी और के पास जाएगा। ये सोचने की जरूरत है दोस्तों। और cost of business के कारण ही जब एक सीनियर पर्सन से भी वो cost of business का क्राइटेरिया फुलफिल नहीं होता है तो पूरा का पूरा माल अपनी आईडी में खरीद लेता है, अपने नाम से ले लेता है या फर्जी आइडिया डालता है और वही माल बाहर कंपनी से बाहर सेल करना शुरू कर देता है। कोई भी सीनियर अपनी इच्छा से अमेजॉन, फ्लिपकार्ट वगैरह पे मेडिकल स्टोर पर प्रोडक्ट को सेल नहीं करना चाहता है, लेकिन वो प्लान की मजबूरी है। वो cost of business इस तरीके से डिजाइन कर दिया गया है, वो उस व्यक्ति की मजबूरी है, अपने साथ वालों को साथ दे या प्रोडक्ट को सेल करे या नए लोगों को ढूंढे। इसी वजह से वो प्रोडक्ट मार्केट में अंडर कटिंग में बिकते हैं, ऑनलाइन बिकते हैं। इसमें किसी सीनियर की गलती नहीं है, वो कोई गलत नहीं, वो अपनी जगह बिल्कुल सही है, वो उस प्लान की डिमांड है। दोस्तों, नेटवर्क इंडस्ट्री को चूज करने से पहले cost of business को जरूर चेक कीजिए, क्या cost of business किस तरीके का है, क्या वहां पर ऐसा कुछ कर पाएंगे आप? क्या आप सोचिएगा जिस काम को करने में आपको मुश्किलें देखनी पड़ रही हैं, क्या आपकी फैमिली वाले उसको इजीली कर पाएंगे? सबसे पहले ये चीज और चेक कीजिए, क्या क्या सेम लेवल पे आपको इनकम आ रही है, क्या अनलिमिटेड डेप्थ से आपको इनकम आ रही है? नहीं। क्या बार-बार नए लोगों को ढूंढने की जरूरत पड़ रही है? नहीं। ये सारी चीज को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों। मार्केट में इस तरीके के प्लान्स अवेलेबल हैं, उनको समझिए, देखिए, फिर उसके बाद फ्यूचर को समझते हुए किसी भी कंपनी का चुनाव कीजिए।